बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे वेक्टर में सापेक्ष वेग क्या होता है, रिलेटिव वेलोसिटी क्या होती है। उसको सापेक्ष वेग भी कहते हैं और आपेक्षिक वेग भी कहते हैं। इसको बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। कोई भी वेलोसिटी एब्सोल्यूट नहीं होती है। अगर किसी वस्तु का वेग दिया है, अगर किसी लिखा है किसी वस्तु का वेग, तो उस वस्तु का वेग अर्थ के सापेक्ष होता है। वेग हो, त्वरण हो, डिस्प्लेसमेंट हो, ये एब्सोल्यूट नहीं होता है। यह जो है अर्थ के सापेक्ष या किसी वस्तु के सापेक्ष होता है, रिलेट हमेशा रिलेटिव होता है, टाइम पे डिपेंडेंट होता है ये। तो रिलेटिव वेलोसिटी हमको देखना है, रिलेटिव वेलोसिटी क्या होती है। अगर रिलेटिव वेलोसिटी हम समझ जाएंगे तो वर्षा और व्यक्ति का जो रेन और मैन का आता है न्यूमेरिकल, उसको भी सॉल्व कर लेंगे। एरोप्लेन और एयर होता है उसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए इसमें क्या होता है, किसी एक वस्तु का दूसरी वस्तु के सापेक्ष वेग पहली वस्तु की दूसरी वस्तु के सापेक्ष स्थित परिवर्तन के समय के समय दर के बराबर होता है। जैसे इसको ऐसे समझिए, मान लेते हैं दो वस्तुएं हैं ए और बी, और दोनों का वेग है वी ए और वी बी, दोनों तो लिख सकते हैं ऐसे, माना दो वस्तुएं वस्तुओं ए व बी का वेग क्रमशः भी ए व भी बी है है अतः पहली वस्तु ए के सापेक्ष दूसरी वस्तु बी का वेग, पहली वस्तु ए के सापेक्ष दूसरी वस्तु का वेग, इसको ऐसे लिखते हैं वी ए बी बराबर होता है V A minus V B. Example के तौर पर यहाँ पर देखा जाए, अभी नाव और स्विमर के बारे में हम लोगों ने देखा। अगर नाव या बो, बोट जो है वो अगर रिवर में, नदी में चल रही है, तो कहा जाए कि नाव के सापेक्ष रिवर का वेग, रिवर के सापेक्ष नाव का वेग, तो ऐसे अगर लिखा जाए रिवर के सापेक्ष बोट का वेग, तो लिखेंगे ऐसे V R minus V B. अगर कहा जाए बोट के सापेक्ष रिवर का वेग, रिवर या वाटर भी लिख सकते हैं डब्लू, रिवर का वेग, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर V B minus V R. अगर एरोप्लेन है वो चल रहा है और हवा भी, विंड हवा भी चल रही है, दोनों दोनों गतिमान है, हवा भी गतिमान है, एरोप्लेन भी गतिमान है, तब लिख, लिखेंगे इसको वी ए डब्ल्यू, मतलब एरोप्लेन के सापेक्ष विंड हवा का वेग क्या हो जाएगा यहाँ पर V A minus V W. तो इसकी जरूरत पड़ेगी, पहली वस्तु ए के सापेक्ष दूसरी वस्तु बी का वेग वी ए बी बराबर V A minus V B. A relative velocity कुछ और नहीं है, वेक्टरों का क्या है, सब्सट्रैक्शन है, घटाना है, इसे वेक्टर का जोड़ घटाना पढ़े हैं, वही चीज़ ये भी है। तो इसको बोलते हैं वी ए बी बराबर V A minus V B. अब हम इस पर न्यूमेरिकल्स जो आते हैं रेन और मैन का, एरोप्लेन और विंड का, हवा का, उसके बारे में देखते हैं। लड़का है, बॉय, बॉय मतलब लड़का, एक लड़का है, वो तीन किलोमीटर प्रति घंटे की वेग से पूरब दिशा में जा रहा है और बारिश उस समय चार किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर से कहाँ हो रही है, नीचे की ओर हो रही है। तो कह रहा है बताइए वर्षा के सापेक्ष बॉय लड़के का वेग कितना होगा और उस लड़के को बारिश से बचने के लिए छाता किस दिशा में लगाना चाहिए। फिर सुनिए, इसमें डायरेक्शन पहले मेन मेन बात है। तो क्या करते हैं, हम एक डायरेक्शन ऐसे बना देते हैं यहाँ पर इस तरह से, ऊपर हमेशा उत्तर, नीचे दक्षिण, इधर पूरब और इधर पश्चिम, ये हमेशा बनाएंगे ऐसे ऐसे। तो देखिए लड़का जो है उसकी चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पूरब दिशा में है, तो लड़का ऐसे जा रहा है, इस दिशा में जा रहा है, और बारिश जो है ऊर्ध्वाधर कहाँ हो रही है, ऊपर से नीचे की ओर, बारिश ऐसे हो रही है, ऐसे हो रही है। तो कह रहा है कि बताइए वर्षा के सापेक्ष, वर्षा के सापेक्ष लड़के का वेग कितना होगा, आपेक्षिक वेग ज्ञात कीजिए। वर्षा के सापेक्ष लड़के का आपेक्षिक वेग या सापेक्ष वेग ज्ञात कीजिए। तो ऐसे सवाल में क्या करते हैं, इस डायरेक्शन में है वीबी और ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ है रेन वीआर, और ऊर्ध्वाधर आ रहा है तो बीच का एंगल क्या डिग्री, 90 डिग्री, ठीक। तो हमें निकालना है, प्रश्न नंबर एक है वर्षा के सापेक्ष लड़के का वेग यानी वी आर बी, तो क्या लिखते हैं हम, V R minus V B. और इसका अगर मैग्नीट्यूड निकाला जाए तो देखिए इस डायरेक्शन में है वी बी, तो इस डायरेक्शन में अगर इधर आएंगे, इस डायरेक्शन में उल्टा, तो इधर होगा माइनस वी बी, इस डायरेक्शन में माइनस वी बी। और इन दोनों का परिणामी अगर हम एक पैरेललोग्राम बना दें ऐसे, याद करिए ऐसे पैरेललोग्राम बन जाए, तो इसका परिणामी कहाँ से हो जाएगा, बिल्कुल यहाँ से हो जाएगा। यही जो है इसका परिणामी कहलाता है। और छाता का डायरेक्शन ऐसे होगा, इसी के परिणामी पे होगा। अम्ब्रेला जो लगेगा ऐसे अम्ब्रेला, वो इसी डायरेक्शन में ऐसे जो है ऊर्ध्वाधर से हमेशा निकालते हैं थीटा डिग्री पर। तो सबसे पहले निकाला जाए V R B. V R B जब निकालेंगे तो यहाँ पर मॉड कर दें, mod V R B is equal to हो जाएगा under root V R square plus V B square minus two V R V B cos theta. ये निगेटिव है। तो देखिए क्या होता है, आर इक्वल टू आपको फार्मूला बताया गया है, अगर वेक्टर आर बराबर है vector A plus vector B, तब होता है आर बराबर अंडर रूट वेक्टर आर है, तो magnitude A square plus B square plus two A B cos theta. और जब यह निगेटिव हो जाएगा यहाँ पर, तो निगेटिव का मतलब ए स्क्वायर और माइनस बी का मतलब माइनस बी स्क्वायर करेंगे तो प्लस बी स्क्वायर, अब प्लस टू ए या बी के जगह पर माइनस रखेंगे तो माइनस प्लस मिलकर के क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है यहाँ पर माइनस। तो कास 90, दोनों वेक्टर वी आर और वी बी के बीच का कोण कै डिग्री है, 90 डिग्री है, तो यहाँ लिखेंगे 90 डिग्री, तो ये टर्म क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यह हो जाएगा under root V R, V R कितना है 4, तो 4 स्क्वायर, वी बी कितना है 3, 3 square, under root 16 plus 9 under root 25 equal to 5 kilometre पर घंटा। ये तो निकल गया वर्षा के सापेक्ष बॉय का वेग है, लड़के का वेग। अब कह रहा है कि ब-, बच्चे को बारिश से बचने के लिए छाता का डायरेक्शन किधर होगा, तो मान लेते हैं यहाँ पर, माना छाता का छाता का दिशा ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर होगा। अगर यह थीटा है तो यह भी थीटा होगा। अभी जो ट्रायंगल हमारा ये है वी आर बी होगा, ये वी आर बी ये रिजल्टेंट है, वी आर बी, ये माइनस वी बी है। अगर ये माइनस वी बी अगर हो इधर इस टाइम में माइनस वी बी, तो ट्रायंगल रूल भी लगा सकते हैं, इन दोनों का योग इसके बराबर होता है। माना छाता, छाता का दिशा ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर होगा, तो इस ट्रायंगल में जो ट्रायंगल देख रहे हैं आप, ओ इसको ए कर दे रहे हैं, इसको बी कर दे रहे हैं, right angle triangle O A B में tan theta equal to, tan theta equal to a perpendicular V B और ये हो जाएगा बेस वी आर. तो वी बी की वैल्यू कितनी है थ्री और वी आर की वैल्यू कितनी है फोर, तो थीटा बराबर tan inverse three by four. इतने डिग्री पर ऊर्ध्वाधर से छाते को झुका देंगे तो वह बारिश से बच जाएगा। कह रहा है कि वी आर बी बारिश, किसी दिन बारिश 12 मीटर पर सेकेंड के वेग से ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर हो रही है और हवा जो है, विंड है, हवा जो चल रहा है, हवा का वेग 12 मीटर पर सेकेंड पूर्व से पश्चिम की ओर चल रहा है। हवा जो है चल रहा है 12 मीटर पर सेकेंड पूर्व से पश्चिम की ओर। तो पूछ रहा है क्वेश्चन में ये कि बस स्टॉप पर खड़ा एक व्यक्ति छाता लेके खड़ा है, उस छाते का डायरेक्शन किधर होगा कि वो बारिश से बचे। रेन फॉल ऐसे हो रहा है, ये बारिश है, यह है भी, वी आर ऊर्ध्वाधर नीचे, और यहाँ पे ना हो तो आप बना सकते हैं ऐसे डायरेक्शन, यह है पूरब, यह है पश्चिम, यह है उत्तर, यह है दक्षिण। आप देखिए ये वी आर है और हवा जो चल रहा है 12 मीटर पर सेकेंड पूर्व से, पूरब से पश्चिम की ओर चल रहा है, ऐसे ही चल रहा है, इस डायरेक्शन में चल रहा है। वी डब्ल्यू, वी डब्ल्यू का मतलब क्या हुआ? विंड की वेलोसिटी, रेन की वेलोसिटी दिया हुआ है, विंड की वेलोसिटी और रेन की वेलोसिटी दिया हुआ है। कह रहा है कि बस स्टॉप पर खड़ा है एक व्यक्ति छाता लेकर के, तो इस बारिश से बचने के लिए छाता को किस डायरेक्शन में लगाना चाहिए? तो हम क्या करेंगे, इन दोनों से बनाएंगे पहले पैरेललोग्राम, और इसका जो डायगोनल होगा वो इसका रिजल्टेंट होगा, परिणामी होगा ऐसे।
ये जो है वी आर और वी डब्ल्यू का रिजल्टेंट है ये। ऐसे छाता का डायरेक्शन ऐसे होगा, ऐसे छाता इधर लगेगा। अगर ऊर्ध्वाधर से थीटा डिग्री पर अगर छाता को झुका दिया जाए तो ये भी एंगल तो थीटा होगा। बस डायरेक्शन पूछा हुआ है तो डायरेक्शन देख लेते हैं। इस ट्रायंगल में क्या ले लेंगे हम, टैन। अगर यह वी डब्ल्यू है तो यह भी तो वी डब्ल्यू होगा, वी डब्ल्यू। तो इस ट्रायंगल में इसको O A B, right angle triangle O A B में tan theta is equal to perpendicular V W base V R. V W की वैल्यू दिया हुआ है ट्वेल्व, अब वी आर की वैल्यू दिया हुआ है twelve under root three equal to one by three, tan theta equal to one by three, तो लिख सकते हैं इसको टेन थीटा बराबर टेन थर्टी, तो थीटा बराबर क्या डिग्री होगा, थर्टी डिग्री। अब डायरेक्शन क्या होगा, ऊर्ध्वाधर से पूरब दिशा में, ऊर्ध्वाधर से तीस डिग्री पूरब दिशा में छाता को झुकाना पड़ेगा। लिखेंगे ऐसे, ऊर्ध्वाधर से तीस डिग्री, ऊर्ध्वाधर से तीस डिग्री छाता को झुकाना पड़ेगा पूर्व की ओर, छाता को पूर्व की ओर झुकाना पड़ेगा। एरोप्लेन है, वी ए का मतलब एरोप्लेन का वेग। एक एरोप्लेन या वायुयान हवा में चार सौ किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से पूरब दिशा में उड़ रहा है और वह तूफान में, उसमें तूफान आ गया है, तूफान में फंसा हुआ है वो। और तूफान का मतलब वायु का जो वेग है उस समय, तूफान जो चल रहा है, विंड, वायु का वेग चार सौ अंडर रूट टू किलोमीटर पर सेकेंड उत्तर पूर्व दिशा में बह रहा है, उत्तर पूर्व। तो कह रहा है बताइए वायुयान का परिणामी वेग कितना होगा और वायुयान की दिशा किधर होगी। तो देखिए पहले वेक्टर डायग्राम बनाते हैं। पहले तो देखिए डायरेक्शन ऐसे, इधर क्या होगा, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो वायुयान चार सौ किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से पूरब दिशा में इस डायरेक्शन में चल रहा है। यह हो गया अभी ये, यहाँ पर पॉइंट ओ कर दे रहे हैं, यहाँ पर पी कर दे रहे हैं, ओ पी। अब क्या कर रहा है, हवा जो चल रही है वो 400 अंडर रूट टू किलोमीटर प्रति घंटे से उत्तर पूर्व दिशा में, ये उत्तर और पूर्व ऐसे चल रहा है, तो कई डिग्री पर यहाँ से चलेगा ये? उत्तर पूर्व का मतलब होता है 45 डिग्री, 45 डिग्री के डायरेक्शन पे वायु का वेलोसिटी ऐसे है, ऐसे चल रही है वायु। ये 400 है तो 400 अंडर रूट टू है, यह हो गया वी डब्ल्यू, विंड की वेलोसिटी हो गई। तो कह रहा है परिणामी बताइए, तो परिणामी क्या होता है, दो वेक्टर अगर जुड़े हुए हैं तो इसके प्रथम यानी स्टार्टिंग जो हमारा वेक्टर है उसके हेड से अंतिम वेक्टर के टेल को जोड़ देंगे, ऐसी ये है परिणामी भी हो जाएगा। कह रहा है भी की वैल्यू बताइए, 45 डिग्री। अच्छा, ये दोनों वेक्टरों के बीच का एंगल एक कहलाता है यहाँ पर 45 डिग्री। याद करिए, ऐसे एक वेक्टर ए बनाए थे और एक वेक्टर हम लोग बी बनाए थे, इसके बीच का कोण थीटा था, ऐसे पैरेललोग्राम ड्रा किया गया था, ये भी कोण थीटा, ये थीटा यह भी थीटा। तो परिणामी निकाल सकते हैं, परिणामी भी बराबर क्या होगा यहाँ पर, वायु वायुयान का परिणामी वेग भी बराबर under root V A square plus V W square plus two V A V W. Under root V A की वैल्यू है four hundred square, four hundred under root two square plus two into four hundred into four hundred under root two, यहाँ पर होता है कास थीटा और ये हो जाएगा कास पैंतालीस, कास पैंतालीस। इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए अंडर रूट यह हो जाएगा सिक्सटीन, एक दो तीन चार प्लस ये हो जाएगा सिक्सटीन और टू और हो जाएगा थर्टी टू, एक दो तीन चार प्लस कास पैंतालीस की value one upon under root two से अंडर रूट टू कैंसिल, चार चौको सोलह दूनी बत्तीस, एक दो तीन चार। इसको जोड़ देंगे तो देखिए कितना हो रहा है, एक चार जीरो तो रहेंगे ही और दो दो चार और छः चार दस का शून्य हासिल एक, तीन तीन छः एक सात एक आठ। इसकी वैल्यू निकालनी है तो हो जाएगा सोलह पच्चे अस्सी, सोलह पच्चे अस्सी, तो हो जाएगा सोलह एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार है ये, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और सोलह बत्तीस जोड़ेंगे तो ये पाँच हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इंटू फाइव, अब इसकी जो निकालेंगे इसका वर्गमूल सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा और डबल जीरो और डबल जीरो, दो डबल जीरो है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच है तो सोलह पच्चीस अस्सी में एक आ जाएगा। तो चार सौ अंडर रूट फाइव किलोमीटर पर मीटर पर सेकेंड है कि घंटा है, किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा। ये तो निकल गया परिणामी वेग। अब पूछ रहा है कि वायुयान की दिशा क्या होगी। वायुयान ऐसे चल रहा है अब, अब वायुयान ऐसे न जा करके इसका परिणामी वेग अब ऐसे हो गया। तो मान लेते हैं कि वायुयान पूर्व दिशा से, वायुयान जो है वायु का परिणामी वेग वायुयान की दिशा से कई डिग्री का कोण बना रहा है, अल्फा डिग्री मान रहे हैं, अल्फा डिग्री का कोण बना रहा है। जो वायुयान है, ये वायुयान जो है अपने डायरेक्शन से, अपने डायरेक्शन का मतलब ये होता है कि जिस दिशा में चल रहा था उसकी दिशा से उसका परिणामी जो वेग है वो कै डिग्री का कोण बना रहा है, अल्फा डिग्री का कोण बना रहा है। तो लिख देते हैं यहाँ पर, माना वायुयान पूर्व दिशा से, वायुयान माना वायुयान का परिणामी वेग, परिणामी वेग भी पूर्व दिशा से अल्फा कोण बना रहा है। तो इसमें टेन लेंगे तो याद करिए फार्मूला, टेन अल्फा बराबर B sine theta upon P plus Q cos theta. तो यहाँ पर क्या होगा, बी के मतलब क्या हुआ, V W, V W sine theta upon V A plus V W cos theta. Theta क्या है, दोनों वेक्टरों के बीच का कोण 45 डिग्री। तो टेन अल्फा बराबर V W four hundred under root two sine पैंतालीस one by under root two, V A four hundred plus four hundred under root two cos पैंतालीस one by under root two, under root two से अंडर रूट टू कैंसिल। तो टेन अल्फा इक्वल टू ऊपर हो गया फोर हंड्रेड और नीचे फोर हंड्रेड फोर हंड्रेड मिल करके कितना हो जाएगा eight hundred is equal to one by two. तो अल्फा इक्वल टू हो जाएगा tan inverse one by two, इतना जो है कोण बनाएगा।